नमस्कार बच्चों, Edu Villa Point चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज हम करने जा रहे हैं कक्षा आठ के सामाजिक विज्ञान की Worksheet नंबर 22। बच्चों आज हम लोग पार्ट पाँच जब जनता बगावत करती है अठारह और उसके बाद के पॉइंट को डिस्कस करेंगे। सैनिक विद्रोह जन विद्रोह बन गया। सैनिक विद्रोह का मतलब वैसा विद्रोह जिसको कि सिर्फ सैनिकों ने किया, और जन विद्रोह का मतलब वैसा विद्रोह जिसमें कि सारी जनता ने भाग लिया। तो इस चीज को आज हम समझेंगे कि कैसे सैनिक विद्रोह जन विद्रोह बन गया। अठारहवीं सदी के मध्य से ही राजाओं और नवाबों की ताकतें छीनने लगी थी। अठारहवीं सदी के मध्य का मतलब 1750 ईस्वी से। आपने प्लासी की घटना देखी होगी, सिराजुद्दौला जो बंगाल में था, उसके बाद मीर कासिम, मीर जाफर, फिर अवध का नवाब शुजाउद्दौला, फिर शाह आलम द्वितीय, इन सब के साथ अंग्रेजों ने घोर बेईमानी और शैतानी की और इन सब के राज्यों को उन्होंने धीरे धीरे अपने कब्जे में ले लिया। उनकी ताकतें छीनने लगी, उनकी सत्ता और सम्मान दोनों खत्म होते जा रहे थे। अवध पर हुए कब्जे से सिपाही गुस्से में थे और उनके भीतर गहरा अविश्वास भर गया था। अवध को मात्र इस बात पर अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया कि यहाँ की शासन व्यवस्था अच्छी नहीं चल रही है, हम अच्छा चलाएंगे, और इससे उन्होंने अवध के नवाब को पदच्युत कर दिया और अवध को अपने शासन के अधिकार क्षेत्र में ले लिया और वहाँ के सेना को भंग कर दिया। तो इससे जो वहाँ के सिपाही थे, जो सैनिक थे, वह काफ़ी गुस्से में थे और उनके भीतर बहुत गहरा अविश्वास भर गया था। उन्हें लगता था कि अंग्रेज सरकार हिंदुओं और मुसलमानों के धर्म को नष्ट करने पर आमदा है और सबको ईसाई बनाना चाहते हैं। उस समय बहुत दिन से अंग्रेजों के प्रति असंतोष तो था ही, लेकिन उस आग में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की आग में चिंगारी का काम किया कारतूस वाली घटना। कारतूस वाली घटना क्या थी कि अंग्रेजों ने जो पहले से उसका राइफल आ रहा था उस राइफल को चेंज किया और अपनी सेना में एक नई राइफल लाया जिसका नाम था एनफील्ड। और एनफील्ड राइफल में जो कारतूस इस्तेमाल होता था उसके ऊपर एक कवर लगा होता था और उस कवर को दांत से नोच कर हटाना होता था और उसके बाद उस कारतूस को राइफल में डाला जाता, जिसके बाद वो फायर होता। इसी दौरान यह खबर फैल गई कि नई एनफील्ड राइफलों के इस्तेमाल होने वाले कारतूसों पर गाय और सुअर की चर्बी का लेप चढ़ाया गया है। इससे हर एक रेजिमेंट में उत्तेजना का माहौल बन गया, क्योंकि गाय हिंदू नहीं छू सकते थे, गाय का मांस हिंदुओं को खाना एकदम पाप लगता है, और मुसलमान सुअर के मांस से घृणा करते हैं, वह सुअर का मांस नहीं छू सकते, सुअर तक को नहीं छूते हैं। तो इस तरह से दोनों धर्मों पर चोट पहुंचा और यह खबर आग की तरह फैल गई कि अंग्रेज हमारे धर्म को भ्रष्ट करना चाहते हैं। और लोग, आप जानते हैं कि लोग हर कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं, धार्मिक चोट बर्दाश्त नहीं कर पाते। यही उस समय के सैनिकों के साथ हुआ और इन लोगों ने विद्रोह में को अग्नि दे दी और विद्रोह विस्फोट हो गया। विद्रोह की शुरुआत युवा सिपाही मंगल पांडे ने की। 29 मार्च अठारह को युवा सिपाही मंगल पांडे को बैरकपुर, पश्चिम बंगाल में अपने अफसरों पर हमला करने के आरोप में फांसी पर लटका दिया। उसके बाद कुछ दिनों बाद 9 मई को मेरठ में पचासी सिपाहियों को फौजी अभ्यास करने के कारण नौकरी से निकाल दिया गया और अफसरों का हुक्म न मानने के आरोप में 10-10 साल की सजा भी दी गई। और ये सबसे बड़ी घटना घटी क्योंकि उस समय मेरठ के सैनिकों ने विद्रोह कर दिया और अगले ही दिन 10 मई को सिपाहियों ने मेरठ की जेल पर धावा बोलकर वहां बंद सिपाहियों को आज़ाद करा लिया। उन्होंने अंग्रेजों पर हमला किया और बंदूक और हथियार अपने कब्जे में ले लिए। अंग्रेजों की इमारतों और संपत्तियों को आग के हवाले कर दिया। विद्रोह की शुरुआत हो चुकी थी, लेकिन अभी तक इस विद्रोह का कोई नेता नहीं था। यह विद्रोह एक असंगठित रूप में था, तो इसको संगठन का रूप देना जरूरी था। इसलिए 10 मई की रात को सिपाहियों की एक टोली घोड़ों पर सवार होकर मुंह अंधेरे, मतलब तड़के सुबह ही दिल्ली पहुंच गई। जैसे ही उनके आने की खबर फैली, दिल्ली में तैनात टुकड़ियों ने भी बगावत कर दी, जैसे वो इनका इंतजार कर रहे हों। खैर, अंग्रेजों से त्रस्त तो सभी सभी थे, सब अपने अपने मौके की तलाश में थे, तो दिल्ली के टुकड़ियों को भी मौका मिला और उन्होंने भी अंग्रेजों के खिलाफ बगावत कर दी। सिपाहियों ने बहादुर शाह जफर को अपना नेता घोषित कर इस विद्रोह को संगठन का रूप दिया और बा-, बादशाह को सिपाहियों की ये मांग माननी पड़ी। उन्होंने देश भर के मुखियाओं और शासकों को चिट्ठी लिखकर अंग्रेजों से लड़ने के लिए भारतीय राज्यों का एक संघ बनाने का आह्वान किया। बहादुर शाह के इस एकमात्र कदम के गहरे परिणाम सामने आए। इस समर्थन से छोटे शासकों और रजवाड़ों को ये लगता था कि अगर मुगल बादशाह दोबारा शासन स्थापित कर ले तो वे दोबारा अपने इलाकों का शासन बेफिक्र होकर चलाने लगेंगे। इसलिए छोटे-छोटे रजवाड़ों और शासकों ने भी बहादुर शाह जफर का साथ दिया और इस विद्रोह में कूद पड़े, जिससे यह विद्रोह सैनिक विद्रोह न होकर जन विद्रोह बन गया। बगावत फैलने लगी। अंग्रेजों को इन घटनाओं की उम्मीद नहीं थी। उन्हें लगता था कि कारतूसों के मुद्दे पर पैदा हुई उथल-पुथल कुछ समय में शांत हो जाएगी, लेकिन बादशाह के समर्थन के बाद स्थिति रातों रात बदल गई। दिल्ली से अंग्रेजों के पैर उखड़ने के एक हफ्ते बाद विद्रोहों का सिलसिला ही शुरू हो गया। एक के बाद एक हर रेजिमेंट में सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया और वे दिल्ली, कानपुर और लखनऊ जैसे मुख्य बिंदुओं पर दूसरी टुकड़ियों का साथ देने निकल पड़े।
उनकी देखा देखी कस्बों और गांव के लोग भी बगावत के रास्ते पर चलने लगे। वे स्थानीय नेताओं, जमींदारों और मुखियाओं के पीछे संगठित हो गए। ये लोग अपनी सत्ता स्थापित करने और अंग्रेजों से लोहा लेने को तैयार थे और भारतीय राष्ट्रीय लड़ाई की पृष्ठभूमि की शुरुआत हो चुकी थी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह जन विद्रोह बन चुका था। अब यहाँ कुछ प्रश्न है, जैसे कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के क्या कारण थे? मुगल सम्राट विद्रोहियों का समर्थन करने के लिए क्यों तैयार हो गए? बहादुर शाह जफर के समर्थन से सैनिक विद्रोह को किस प्रकार बल मिला? और कल्पना कीजिए कि आप कंपनी की सेना में सिपाही हैं, विद्रोह के बारे में अपने विचार लिखिए। तो चलिए अब इन प्रश्नों का उत्तर लिखते हैं। प्रश्न एक है कि सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के क्या कारण थे? तो आप इतना जान लीजिए कि कोई भी विद्रोह एक दिन के किसी घटना से नहीं होता है। बहुत दिनों की मन में जो उत्कंठाएं रहती हैं, मन में जो भावनाएं रहती हैं, एक बार किसी विशेष घटना के फलस्वरूप उभर कर सामने आती है। तो उसी तरह से सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के अठारह सौ सत्तावन के बीच में, सत्रह सौ सत्तावन प्लासी की जो लड़ाई थी उस, उस समय से लेकर अठारह सौ सत्तावन के बीच में बहुत सारी ऐसी घटनाएं घटी थी जिससे कि स्थानीय राजा महाराजा और लोग अंग्रेजों के, के खिलाफ थे और वो भी इस तरह के मौके की तलाश में थे। तो इसके कुछ मुख्य कारण थे, जैसे कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के निम्न कारण थे: राजाओं और नवाबों की ताकतें छीनना, लोगों की धार्मिक भावना को तोड़ना और कारतूस वाली घटना। कारतूस वाली घटना ने ही आग में चिंगारी का काम किया था और विद्रोह को विस्फोट दिया था। प्रश्न दो है कि मुगल सम्राट विद्रोहियों का समर्थन करने के लिए क्यों तैयार हो गए? तो उसका उत्तर है क्योंकि विद्रोहियों ने उन्हें अपना नेता घोषित कर दिया था और वह भी अंग्रेजों की कृत्यों से खफा थे। प्रश्न तीन है कि बहादुर शाह जफर के समर्थन से सैनिक विद्रोह को किस प्रकार बल मिला? इसका उत्तर है कि बहादुर शाह जफर के समर्थन से छोटे शासकों और रजवाड़े भी सैनिक विद्रोह के समर्थन में आ गए और यह विद्रोह व्यापक हो गया। उसके बाद चौथा है कि कल्पना कीजिए कि आप कंपनी की सेना में सिपाही हैं, विद्रोह के बारे में अपने विचार लिखिए। तो उत्तर है कि ब्रिटिश कंपनी ने भारतीय धार्मिक भावनाओं का खुलेआम मजाक उड़ाया। कंपनी भारतीय सिपाहियों के साथ दुर्व्यवहार कर रही थी, जिससे त्रस्त होकर सिपाहियों ने सैनिक विद्रोह किया। तो बच्चों, ये थी आपकी आज की बहुत आसान लेकिन इंपॉर्टेंट worksheet. ये worksheet समाप्त होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.